हेलो दोस्तों, आज है 22 नवंबर 2020 और 22 नवंबर 2020 से जितने भी haryana current affair के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही उनके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी पढ़ेंगे और लास्ट में आपका haryana gk क्वेश्चन आपके लिए देखते हैं आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर वन है, विश्व इकोनॉमिक फोरम की ओर से बेस्ट रोड मैप डिजाइन करने के लिए छत्तीस वैश्विक शहरों की सूची में से हरियाणा के कितने शहरों को जगह दी गई है, कितने शहरों को चुना गया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए, एक। विश्व इकोनॉमिक फोरम की ओर से बेस्ट रोड मैप डिजाइन के लिए छत्तीस शहरों में से हरियाणा के एक शहर को चुना गया है और उसका नाम है फरीदाबाद। फरीदाबाद को चुना है डब्ल्यू ई एफ ने। और यह बेस्ट रोड मैपिंग डिज़ाइन क्या है, इनकी फरीदाबाद में बहुत से अच्छे ऐसे प्रोजेक्ट लॉन्च किए गए हैं जिससे रोड को बेहतर तरीके से बनाया गया है। रोड बनाने के डिज़ाइन बेहतर तरीके से सामने रखे गए हैं इस कंपनी के सामने, यानी कि फरीदाबाद में बेहतर तरीके से रोड मैप डिज़ाइन तैयार किया जाता है। और यह विश्व इकोनॉमिक फोरम यह ऐसे ही शहरों की सूची देखती है जो रोड के लिए या इंडस्ट्रीज या उद्योगों के लिए जो बेस्ट डिज़ाइन तैयार करती है उसी की सूची बनाती है। और उसमें हरियाणा के एक शहर फरीदाबाद को और भारत के चार तीन शहरों को और लिया गया है। फरीदाबाद से अलग कौन कौन से, बेंगलुरु, हैदराबाद और इंदौर और एक फरीदाबाद, भारत से चार शहरों को लिया गया है। और अब इस डब्ल्यू ई एफ के बारे में जान लेते हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इसकी स्थापना जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी और इसके चेयरमैन कौन है, तो इसके चेयरमैन है क्लाउस श्वाब, इसके वर्तमान में चेयरमैन है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो क्लोजनी स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। दोस्तों मैं आपसे कहता हूँ, अगर अपनी लाइफ में कामयाब होना है ना तो अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और जी जान ला दो उसे पाने के लिए, आपकी लाइफ ऑटोमेटिक परफेक्ट हो जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हरियाणा में निवेश करने के लिए किसके देश के साथ हाल ही में गोलमेज सम्मेलन हुआ है? यानी हरियाणा सरकार ने निवेश के लिए किस देश के साथ गोलमेज गोलमेज सम्मेलन किया है? तो इसका राइट आंसर, और ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका right answer option A, Haryana और सिंगापुर के बीच में गोलमेज सम्मेलन हुआ है हाल ही में। और इस सम्मेलन के तहत हरियाणा सरकार सिंगापुर के सिंगापुर के साथ निवेश बढ़ाने की सोच रही है, यानी कि सिंगापुर को प्रेरित कर रही है या सिंगापुर को कह रही है कि आप हमारे हरियाणा में इंटर उद्योग स्थापित करो, हम आपको पूरा सहयोग देंगे और हमको जो भी ज़रूरत है वह सभी फैक्टर उपलब्ध कराएंगे। और इसी के लिए है गोलमेज सम्मेलन रखा गया है। इस क्योंकि अगर सिंगापुर से कोई कंपनी हरियाणा में आकर अपना कोई प्लांट या उद्योग स्थापित करती है तो हरियाणा के युवाओं को रोजगार मिलेगा और हरियाणा की आमदनी भी बढ़ेगी। और अब हम सिंगापुर के बारे में जान लेते हैं।
सिंगापुर, सिंगापुर की राजधानी है या कैपिटल है सिंगापुर नगर। और सिंगापुर के प्रेसिडेंट कौन है राष्ट्रपति? तो हलीमा याकूब वर्तमान में यहाँ के राष्ट्रपति हैं। और मुद्रा क्या होगी? तो सिंगापुर डॉलर मुद्रा है सिंगापुर की। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। हरियाणा का पहला ऐसा कौन सा गांव है जिसे न्यूट्रिशन गांव का नाम दिया गया है? जिसे न्यूट्रिशन गांव का नाम दिया गया है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए कलसाडा ऐसा गांव है जिसे न्यूट्रिशन का नाम दिया गया है। और इसे नाम क्यों दिया गया है तो इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। हरियाणा में पहली बार किसान अब बायो फोर्टिफाइड गेहूं की खेती करेंगे। इसके लिए किसानों की गेहूं की दो किस्मों बी एच यू इकतीस और B P B U W one Z N बीज उपलब्ध कराए गए हैं। गेहूं की किस्में पूरी तरह से ऑर्गेनिक होंगी। इसकी शुरुआत पलवल के हथनी हल्के के गांव कलसाडा को चुना गया है। हार्वेस्टर प्लस के सहयोग से डेवलपमेंट काउंसिल इस कार्य में मदद करेगी, जबकि हरियाणा बागवानी के मिनिस्टर डायरेक्टर बी एस सरावत बतौर तकनीक सलाहकार इस परियोजना की निगरानी करेंगे। इस परियोजना के तहत गांव कलसाडा के किसानों को पचास एकड़ के लिए बायोफोर्टिफाइड गेहूं की दो किस्मों को निःशुल्क उपलब्ध करवाया जाएगा। और हरियाणा के जिन गांवों को बायोफोर्टिफाइड खेती के लिए चुना जाएगा उन्हें न्यूट्रिशन गांव का नाम दिया जाएगा। यह ऐसा क्यों किया गया है? क्योंकि ये इन गेहूं इन गेहूं को इस गांव में उपलब्ध कराया जाएगा सबसे पहले पलवल के हथनी कलसाडा गांव में। और इस गेहूं में जी प्रोटीन, विटामिन, जिंक, लोहा सब उपलब्ध मात्रा में है। और जो हम पहले गेहूं बोते थे उसमें विटामिन प्रोटीन की कमी होती थी, इसलिए अब बायो फोर्टिफाइड गेहूं बोई जाएगी जिसमें सभी प्रकार के पौष्टिक तत्व होंगे। और यह जिस गांव में बोई जाएगी उन्हें न्यूट्रिशन गांव कहा जाएगा। लेकिन यह सबसे पहले सबसे पहले पानीपत के कलसेडा हथनी पानीपत के पलवल की सॉरी पलवल के हथनी हल्के के कलसेडा गाँव को चुना गया। सबसे पहले यहाँ के पचास एकड़ में बोई जाएगी तो इसे ही न्यूट्रिशन नाम दिया गया इस गांव को सबसे पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हरियाणा शिक्षा विभाग ने कब से कब तक रीडिंग प्रमोशन सप्ताह का आयोजन किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए चौदह नवंबर से बीस नवंबर तक हरियाणा शिक्षा विभाग ने रीडिंग प्रमोशन सप्ताह का आयोजन किया है। और यह रीडिंग प्रमोशन सप्ताह है क्या, इसके बारे में जान लेते हैं कुछ। शिक्षा विभाग द्वारा बच्चों को कौशल उन्नत या कौशल विकास करने के लिए 14 नवंबर से 20 नवंबर तक राजकीय विद्यालयों में रीडिंग प्रमोशन सप्ताह का आयोजन किया गया है, जिसमें एक सप्ताह तक बच्चों से विभिन्न प्रकार के पाठन कौशल को उन्नत करने वाले कार्यक्रम, कहानी पढ़ाना, चित्रकारी करना, पुस्तक पढ़ना आयोजन किया जाएगा, जिसमें कहानी सुनना, मंथन करना और विभिन्न अन्य गतिविधियों से कौशल बच्चों का कौशल विकास हो सके। और ऐसा करने से बच्चों को जब हम स्टेज पर जाते हैं तो हमें बोलने में परेशानी होती है, हम बोल नहीं पाते, लेकिन इस कार्यक्रम के साथ बच्चे स्टेज पर आके सामने आके सभी बच्चों के सामने कहानी सुनाएंगे तो उनका भी हौसला बढ़ेगा और वो आगे कुछ कर सकते हैं। इसलिए यह रीडिंग प्रमोशन सप्ताह का आयोजन किया गया है। और हरियाणा शिक्षा विभाग तो उसकी भिवानी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में चंडीगढ़ में, लेकिन एच बी एस सी को उन्नीस सौ इक्यासी में भिवानी शिफ्ट कर दिया गया। उसके वर्तमान में चेयर कौन है? तो जगबीर बुरा उसके वर्तमान में चेयरमैन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हरियाणा के हर जिले में कौन बाजार खोलेगा? हरियाणा के हर जिले में कौन बाजार खोलने जा रहा है? ऐसी कौन सी संस्था है जो हर जिले में एक बाजार खोलेगी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए, हैफेड हरियाणा के हर जिले में एक बाजार खोलेगी। ऐसा क्यों? तो हम इसके बारे में पढ़ लेते हैं। हरियाणा के सहकारिता मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल की सहकारिता के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्ष 2022 में किसानों की आय दुगनी करने के सपने को साकार किया करना चाहते हैं। उन्हें कृषि की उत्पादन क्षेत्र में सहकारिता को बढ़ावा देने के लिए, किसानों को उनकी फसल का उचित मूल्य देने के लिए हैफेड द्वारा हर जिले में बाजार खोलेंगे। इन बाजारों में डेयरी के उत्पाद के साथ साथ हैफेड के रोजमर्रा रोजमर्रा के प्रयोग में आने वाली वस्तुएं भी रखी जाएगी। उसके साथ साथ में युवाओं का विकास भी हो जाएगा और जो किसानों की पैदा की है उन्हें हैफेड रखेगी तो उनका भाव भी अच्छा मिलेगा किसानों को, इसलिए उनकी आय भी दुगनी हो जाएगी। और हैफेड की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में थी जब हरियाणा अलग हुआ और उसका वर्तमान में चेयरमैन कौन है? तो कैलाश भगत इसका वर्तमान में चेयरमैन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब मैंने अपने आपसे पिछली वीडियो में क्वेश्चन पूछा था, कुछ बच्चों ने राइट आंसर दिया और इसका राइट आंसर क्या है? हरियाणा के किस जिले में महिला जनसंख्या सर्वाधिक है? हरियाणा के किस जिले में महिला जनसंख्या सर्वाधिक है? तो पहले हम महिला छोड़ देते हैं, पहले हम देखते हैं हरियाणा के किस जिले में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन है फरीदाबाद में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है। तो यहीं पर ही महिलाओं की जनसंख्या भी सबसे ज़्यादा है। सॉरी, फरीदाबाद में महिलाओं की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। अब जान लेते हैं महिला की जनसंख्या के बारे में। फरीदाबाद में कुल जनसंख्या है अठारह लाख नौ हज़ार सात सौ तिहत्तर जनसंख्या है कुल फरीदाबाद में, जिसमें पुरुष जनसंख्या है नौ लाख छियासठ हज़ार एक सौ दस और महिलाओं की जनसंख्या है आठ लाख तिरतालीस हज़ार छः सौ तिरसठ। और हरियाणा में सबसे ज़्यादा सर्वाधिक जनसंख्या वाले चार जिले कौन से हैं? सबसे पहले फरीदाबाद, फिर है हिसार, हिसार की जनसंख्या सत्रह लाख तिरतालीस हज़ार नौ सौ इकतीस, फिर है भिवानी तीसरे नंबर पर सोलह लाख चौंतीस हज़ार चार सौ पैंतालीस और चौथे नंबर पर है गुरुग्राम पंद्रह लाख चौदह हज़ार चार सौ बत्तीस गुरुग्राम की जनसंख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आज के लिए आपके आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखते हैं आपको कितने बच्चों को राइट आंसर का पता है। हरियाणा राज्य में विशेष रूप से कपास का उत्पादन कहाँ होता है? यानी कि हरियाणा राज्य में सबसे ज़्यादा कपास का उत्पादन कहाँ किया जाता है? अगर आपको इसका आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना और उसके तो कौन से आंसर के बारे में डिटेल से लिखना, क्योंकि ऐसे करने से आपको क्वेश्चन लंबे समय तक याद रहता है। और दोस्तों मैं आपसे कहता हूँ, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और साथ में अपने दोस्तों को शेयर कर दे और बेल आइकन पर दबा ले ताकि आपको वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके ले और आपकी तैयारी बेहतर तरीके से चलती रहे। दोस्तों आपका वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.